नमस्ते दोस्तो बिहारी क्योकिंग में आप सभी का स्वागत है दोस्तो तो आज मैं बैगन की इतना जबरदस्त स्वाद्रिस्ट रेशिपी लेकर आई हूं दोस्तो कि आज से पहले आप कभी भी नहीं बनाए होंगे दोस्तो तो इतना स्वाद्रिस्ट रेशिपी नहीं बन इसलिए मैं आप सभी से रिक्वेस्ट कर रही हूं कि चैनल को सब्सक्राइब करके ही आप लोग जाना दोस्तों तो यह बैगन है दोस्तों और बैगन के चार फारों में कट कर ली हूं और अंदर देख ली हूं कि इसमें कीरा तो नहीं है दोस्तों और बैगन जितना नाजु वखेते हैं देख से और स्र maps दिखा रही थे उरही है उसके बाद में उबालने जा रहे नमक खहल्warm दाल देल कर वचया सबस्ड़ करें नमक ठाजर में अच्छह का य। 16 से आज अभालर रहें तो फिका फिका सलेगा इसलिए नमक और अल्दी जरूर डालकर आप लोग इस रेशीपी को बनाना उबालना यानि की बैगन को तो मैं कढ़ाई गेशुला पर राकी हूं और सरसोर तेल डाली हूं उसके बाद मेथीका फोरां और थोरा सा इसमें मैं सौफ डाल रही हूं दोस तो कोई पेट को नुकसान ना पहुंचे और उसके बाद चार मेडियम साइज के प्याज को मैं बारिक काटी हूं दोस्तों इसकी पर देख लिजिए किस सेब में काटी हूं उसी सेब में आप लोग बारिक काट लेना उसके बाद प्याज को दोस्तों गोल्डन ब्राउन तक यह देखिए golden brown हो चुका है उसके बाद यह दो गांठ लासुन का पेश्ट है दोस्तों और पेश्ट डालने के पाद थोरा साइस में में पानी डाल देती हूं उसके बाद बाकी के मसाला इसी में में डालूंगी दोस्तों तो दो चमच में लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हू और एक चमच ढल दी डाल रहे हूं उसके बाद अच्छे से मसाले को मिक्स कर लेती हूं मिक्स करने के बाद दोस्तों इसमें स्वाद अनुसार नमक में डाल रहे हूं तो आप लोग स्वाद अनुसार अपने स्वाद अनुसार नमक इसमें डाल लेना नमक डालने के बाद अच्छे से mix कर लेंगे mix करने के बाद इसमें थोरी सी मतलब आधा को पके हुए यह देखिये तो 10 मिनित के बाद इससालो जाल रहे हुए मैं अच्रलिकाएंजेद के सीजिए का इससा मसाला भी डॉस्ट दोस्तो तक टमाटर का इससाथ जन Chief की मैं पटमाटर भी हाते हुए दोस्तों कनें द्चाल जाल ए इसमें एक गिलास के करीब मैं पानी डाली हूं और पानी डालने के बाद इसी में मैं उबले हुए बैगन को डाल देती हूं दोस्तों सभी बैगनों को डाल कर अच्छे से मिला लेती हूं यह दखिए कैसे मैं मिला रही हूं ताकि रस में अच्छे से डूब जाए उसके तो दस मिनट हो गया है और यह हमारा रेशिपी बन के रेडी हो चुका है मैं गैस को आफ कर देती हूं और आप सभी को एक प्लेट में निकाल कर दिखाती हूं दोस्तो तो आप लोग एक बर इस तरीके से आप लोग जरूर बनाना दोस्तो आप लोग को बहुत ही पसंद रहे तो आप लोग बनाकर खा लेगे तो बर-बर इसी तरीके से बनाएंगे लेकिन बैगन आप लोग ना जू कहीं लेना दोस्तो जिसमें बीज कम हो तो वह सही बनेगा दोस्तो और उसके बाद इसमें मैं डुरस डाल देती हूं दोस्तो और यह देखिए कितना बढ़िया है अभी में आप सभी को पराठे के सात भी दिखाऊंगी कि कितना स्वर्डिश्ट diamond बढ़िया लग रहा है खाने में तो बहुत ही टेस्टी बना है दोस्तों और मैं टेस्ट कर गेहं है आप सभी से रेसिप्ट सेर कर रही हूं दोस्तों तो यह देखिए अभी मैं आप सभी को पराठे तोर कर और इस सब्जी में डुबो कर आप सभी को खिलाती हूं दोस्तों वीडियो के माध्य हमसे तो फिलीज आप सभी से रिक्वेस्ट होगी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके जाना फिर भी लोग नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए वाई वाई दोस्तों